इस क्वेश्चन में क्या है, speed of a boat in a still water is 8 kilometre per hour. तो जो बोट की क्या है still water में स्पीड है वो क्या है इसकी 8 किलोमीटर पर आवर है। If the speed of a stream is 2 kilometre per hour, और जो इस धारा की जो स्पीड है वो कितनी है, 2 किलोमीटर पर आवर है। Then how much distance can be the boat traveller in a 2 hour going up stream. तो बताना क्या है कि 2 घंटे में बोट की आपको डिस्टेंस बतानी है कितना कवर करेगी, कब, जब वो क्या करती है अप स्ट्रीम में क्या करती है, ट्रेवलर करती है। बेसिकली देखिए इसमें क्या है आपको स्पीड ऑफ बोट क्या है, स्पीड ऑफ बोट क्या है आपकी 8 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। और आपकी जो स्ट्रीम की स्पीड है वो क्या है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम क्या है आपकी 2 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। तो कंबाइंड स्पीड, कंबाइंड स्पीड निकाल लीजिए आप स्ट्रीम में, तो क्या होती है अप स्ट्रीम में, तो कुछ नहीं करना आपको, जो आपकी बोट की स्पीड है उसको माइनस करना किसकी, स्ट्रीम की स्पीड से, तो क्या आएगी कंबाइंड स्पीड आ जाएगी। तो क्या होगा, 8 माइनस करेंगे क्या, 8 माइनस करना है 2, तो कितना आ गया 6। तो 6 किलोमीटर पर आवर क्या आ गई इसमें कंबाइंड स्पीड आ गई किसमें, अप स्ट्रीम में। तो आपको क्या बताना था, 2 घंटे में क्या बताना है कितना कवर करेगी, तो आपको बेसिकली पता है, क्या पता है, स्पीड इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। तो टाइम यहाँ चला जाएगा तो डिस्टेंस की वैल्यू क्या आ जाएगी, तो देखिए स्पीड क्या आई कंबाइंड, तो कंबाइंड आई 6 आई, और टाइम क्या दिया है 2 घंटे में, तो बेसिकली क्या है 12 किलोमीटर क्या करेगी आपकी बोट कवर करेगी 2 घंटे में। ओके दोस्तों, 12 किलोमीटर क्या आएगा इसका आंसर आएगा।